Hello friends, welcome back to my YouTube channel designer Pooja. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी लड्डू गोपाल की पोशाक बनाना। जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं देख रहे हैं कितने सुंदर लग रहे हैं हमारे लड्डू गोपाल। वीडियो को आप बिना स्किप किए देखिएगा तो आपको वीडियो अच्छे से समझ में आएगी। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये हमारे लड्डू गोपाल हैं, देखिए कितने छोटे हैं। इन्हीं के नाप की मैं आपको dress बनाना बताऊंगी। अगर आपके लड्डू गोपाल बड़े हैं तो आप फैब्रिक को थोड़ा और चौड़ा लीजिए। देखिए फैब्रिक की चौड़ाई दो पॉइंट दो इंच है। आप अपने लड्डू गोपाल के हिसाब से तीन इंच या चार इंच भी कर सकते हैं। इस प्रकार से हम डबल फोल्ड कर लेंगे साइड से फैब्रिक को और यहाँ से हम stitching कर लेंगे। इसी प्रकार से हम दूसरे साइड भी फोल्ड करेंगे फैब्रिक को। देखिए इधर साइड भी हम फोल्ड कर लेंगे। हमें डबल फोल्ड करना है फैब्रिक को और stitching कर लेना है। देखिए हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम फैब्रिक की लंबाई नापेंगे। लगभग बीस इंच लंबाई है। अब हमें साइड से फैब्रिक को फोल्ड करना है। इस प्रकार से हम एकदम पतला फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम stitching कर लेंगे। इस प्रकार हमें फोल्ड करके stitching कर लेना है। देखिए हमने stitching कर लिया है। अब हम लेस अटैच करेंगे। हम लेस लेंगे और साइड से इस प्रकार से लेस को रखेंगे। लेस को हम बराबर से रखते जाएंगे और stitching करते जाएंगे। इस प्रकार से हमें लेस अटैच करनी है। देखिए कोने को हमें फोल्ड कर देना है इस प्रकार से अंदर साइड। अब हम दूसरे साइड से भी stitching कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से हमें लेस अटैच कर लेनी है। अब हम एक साइड से छोटी छोटी प्लेट्स डालना स्टार्ट करेंगे। इस प्रकार से हमें छोटी छोटी प्लेट्स डालनी है। एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए हम डालेंगे, ज़्यादा दूर हम नहीं डालेंगे प्लेट्स। इस प्रकार से डालेंगे। साइड से हम stitching करते जाएंगे। देखिए इस प्रकार से हम stitching भी करते जाएंगे। इस प्रकार हमें प्लेट्स डालते जाना है और stitching करते जाना है। इसी प्रकार से जितना हमारा फैब्रिक है हमें पूरे फैब्रिक की प्लेट डाल लेनी है। इस प्रकार से हमें प्लेट्स डालना है। फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको सिलाई से रिलेटेड हर प्रकार की वीडियो चैनल पर मिलती रहेंगी।
देखिए इस प्रकार से हमें छोटी छोटी चुन्नट डाल लेनी है। एक इंच चौड़ी पट्टी हम इस प्रकार से पलट लेंगे। अब इस पट्टी को हम कमर पर रखेंगे। पट्टी के कोने को हम अंदर साइड फोल्ड कर देंगे, फिर हमें इस प्रकार से फोल्ड करना है। इस प्रकार हम कमर पर बेल्ट अटैच करेंगे। यहाँ पर हम टाँकी लगा लेंगे अच्छे से। पट्टी को हम इस प्रकार से फोल्ड करते जाएंगे और stitching करते जाएंगे। देखिए इस प्रकार से हमें फोल्ड करते जाना है पट्टी को। पट्टी के दूसरे कोने को हम पहले फोल्ड कर देंगे, फिर हम इस प्रकार से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर हम टाँके लगा लेंगे। देखिए इस प्रकार से हमें बेल्ट अटैच कर लेना है। अब हम सेंटर से इस प्रकार से फोल्ड करेंगे और सेंटर पर निशान लगा लेंगे। इस तरह से हम लेस लेंगे और इसको हम डबल फोल्ड करके बराबर से कटिंग कर लेंगे। लगभग ढाई ढाई इंच के टुकड़े हम कट कर लेंगे। लेस को हम सेंटर से रखेंगे जहाँ पर हमने निशान लगाया है, इस प्रकार रखेंगे और यहाँ से हम stitching करेंगे। यहाँ पर हम अच्छे से टाँकी लगा देंगे जिससे लेस खुलने ना पाए। इस प्रकार हम टाँकी लगा लेंगे। धागे को हम कट कर देंगे। अब हम लेस की दूसरी कोने को इस प्रकार से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमें अटैच करनी है। इस कोने को भी हमें इस प्रकार से अटैच करना है। यहाँ पर हम अच्छे से टाँकी लगाएंगे। दूसरे साइड भी इसी प्रकार से फोल्ड करके अटैच करेंगे। दोनों साइड की हम गैपिंग सेम ही रखेंगे। इधर साइड भी हम अच्छे से टाँके लगा देंगे। हम यहाँ से हम धागे को कट कर देंगे। देखिए इस प्रकार से हमें अटैच कर लेना है। अब हम कमर पर भी लेस अटैच कर देंगे जिससे सिलाई ना दिखे और, और सुंदर लगने लगे। इस प्रकार से हम अटैच कर लेंगे। अब हम मुकुट बनाएंगे। मुकुट बनाने के लिए मैंने ढाई इंच चौड़ाई में फैब्रिक और लगभग साढ़े दस इंच लंबाई में फैब्रिक लिया है। फैब्रिक को हम बीच से फोल्ड कर लेंगे और साइड से हम stitching कर देंगे। इस प्रकार हमें साइड से stitching करनी है। इसी प्रकार हम दूसरे साइड से भी stitching कर लेंगे। अब हमें फैब्रिक को पलट लेना है। इस प्रकार से कोनों को हमें पलट लेना है। सुई से इनके कोने हम अच्छे से निकाल लेंगे। अब हमें साइड से इस प्रकार से stitching कर लेना है। पहले इस प्रकार हम stitching कर लेंगे। अब हम छोटी-छोटी प्लेट्स डालेंगे। इस प्रकार से हमें छोटी-छोटी प्लेट्स डालना है।
हमें एक के ऊपर एक प्लेट्स को चढ़ाते हुए डालना है और जितना हमारा फैब्रिक है सारे फैब्रिक की हम प्लेट्स डाल लेंगे। इस प्रकार से हमें बराबर से प्लेट्स डालनी है। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो में कहीं पर भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। इस प्रकार हमें चुन्नट डाल लेनी है। इस प्रकार हमें stitching कर लेना है। देखिए, इस प्रकार हमें बराबर से चुन्नट डाल लेनी है। अब हम इस प्रकार से लेस रखेंगे और लेस अटैच कर लेंगे। देखिए, हमने लेस अटैच कर लिया है। अब हम स्टोन चिपकाएंगे। फैब्रिक ग्लू से इस प्रकार से हम स्टोन को चिपकाएंगे। आपके पास जैसे भी स्टोन हो आप यहाँ पर चिपका सकते हैं। इस प्रकार से रखते जाएंगे और चिपका लेंगे। इनसे हमारे मुकुट की सुंदरता और बढ़ जाती है। देखिए, हमें इस प्रकार से चिपकाना है। देखिए, हमने रेड कलर के स्टोन ऊपर साइड भी चिपका लिया और कितनी सुंदर लग रहे हैं। देखिए, हमने कुर्ती में भी स्टोन चिपका लिए हैं। इस प्रकार हमें चिपका लेना है। अब हम लेस को इस प्रकार से उल्टे साइड से फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम stitching कर लेंगे। इस प्रकार हमें stitching करना है। अब यहाँ से हम लेस को कट कर देंगे और इस प्रकार से हम पलट लेंगे। देखिए, हमारा मुकुट बनकर तैयार हो गया है और कितना सुंदर लग रहा है। अब हम कुर्ती में रिंग बटन अटैच करेंगे। इस प्रकार हमें रिंग बटन लेना है। रिंग बटन के एक हिस्से को हम इस प्रकार से रखेंगे और यहाँ पर हम अटैच कर लेंगे। सुई धागे से हम बटन अटैच कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। और वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। इस प्रकार हमें बटन अटैच करनी है। अब हम बैक साइड गांठ लगा देंगे। इस प्रकार हमें गांठ लगा लेनी है और यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। अब हम बटन के दूसरे हिस्से को भी अटैच कर लेंगे। इस प्रकार से रखेंगे और यहाँ पर हम बटन के दूसरे हिस्से को अटैच कर लेंगे। देखिए, हमने अटैच कर लिया है। अब इस प्रकार से हमें बंद करना है। फ्रेंड्स, इस प्रकार से बटन लगाने से dress की फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है और पहनाने में भी बहुत इजी होता है। फ्रेंड्स, dress बन चुकी है। अब हम laddu gopal को पहनाएंगे। इस प्रकार हमें खोलना है। इस प्रकार से laddu gopal के हाथ हमें डालने हैं और बैक साइड हम इस प्रकार से रिंग बटन बंद कर देंगे। देखिए कितना आसान है। इस प्रकार से हम पहनाएंगे। इस प्रकार से हम मुकुट भी लगा देंगे।
अब हम कान्हा जी को, कान्हा जी की बंसी देंगे। फ्रेंड्स, dress बनकर कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, अगर आपको dress अच्छी लगी है तो आप कमेंट सेक्शन में राधे राधे ज़रूर लिखिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thanks for watching this video. मैं मिलती हूँ आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।